Mithun Chakraborty industry के शानदार एक्टर है। वो अपना परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार तरीके से करते हैं और एक्शन और कट के बीच में mithun chakraborty मैजिक ही दिखाते हैं। लेकिन एक फिल्म की शूटिंग के दौरान एक्शन और कट के बीच mithun chakraborty ने जब कुछ किया था तो उस कारण उन्हें फिल्म की हीरोइन से माफी मांगनी पड़ गई थी। आज कब की और कैसे में मैं आपको वही किस्सा बताने वाली हूँ। ये बात होगी ईयर 2006 की। mithun chakraborty ने chingari नाम की फिल्म की थी। कल्पना लाजमी ने इस फिल्म को बनाया था और Sushmita sen फिल्म की हीरोइन थी। फीमेल ओरिएंटेड ये फिल्म थी और इस फिल्म में Sushmita sen के साथ mithun chakraborty को एक इंटीमेट सीन करना था। सुष्मिता से वो इंटीमेट सीन हो ही नहीं रहा था। इस सीन को करने में काफी सारे रीटेक्स लगे। फाइनली बहुत रीटेक्स के बाद फाइनल सीन ओके हुआ, लेकिन उसके बाद Sushmita sen जोर जोर से रोने लगी। Sushmita sen ने डायरेक्टर को कहा कि इंटीमेट सीन्स शूट करने के दौरान mithun chakraborty ने मुझे गलत तरीके से छूने की कोशिश की। कल्पना लाजमी ने Sushmita sen को समझाने की कोशिश की कि तुम्हें गलत फहमी हुई होगी, ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन सुष्मिता अपनी बात पर अड़ी रही। इधर mithun chakraborty को जब सुनने में आया कि Sushmita sen mithun chakraborty को लेकर ऐसी बात कह रही है और इस तरह का इल्ज़ाम उन पर लग रहा है, तो फिर उन्हें बहुत अजीब लगा। उन्होंने डिसाइड किया कि वो सुष्मिता से माफ़ी मांगेंगे। अगर जाने अनजाने में उनसे ऐसा कुछ हुआ हो तो उसके लिए mithun chakraborty ने पहले ही जाकर Sushmita sen से माफ़ी मांग ली, जिसके बाद सेट का पूरा माहौल ठंडा हुआ। वेल, अगर mithun chakraborty ऐसा नहीं करते और इस बात को वहीं ख़त्म नहीं करते तो शायद Sushmita sen और mithun chakraborty का ये केस भी वैसा ही हो जाता जैसा तनुश्री दत्ता और नाना पाटेकर का केस हुआ था।